Hello everyone, welcome back to cooking blog. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि कैसे आप इडली डोसे के लिए perfect batter fermented कर सकते हैं, जिससे कि बहुत ही soft spongy इडली बनकर तैयार होगा। एक मल्टीपर्पज़ batter होता है। अगर आप इसे एक दिन बना लोगे ना तो फिर कई सारी साउथ इंडियन डिश बना सकते हो और इसे आप दो से तीन दिन तक आराम से फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हो। और आप इसी batter से इडली, डोसा, उत्तपम बहुत सारी चीज़ें बनाकर तैयार कर सकते हो सिर्फ 10 से 15 मिनट में। तो ये अच्छी तरीके से फर्मेंटेड हो, इसके लिए चावल दाल की ना सही मेज़रमेंट बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले चावल दाल को मेज़र करने के लिए ना कोई भी एक कप या कटोरी आप सेट कर लीजिए। इसी से हम चावल और दाल की मेज़रमेंट करेंगे। इसे बनाने के लिए ना हमें किसी स्पेशल चावल की ज़रूरत नहीं है, बस चावल कच्चा होना चाहिए, जिसे हम अरवा चावल कहते हैं। और नहीं तो आप इडली राइस भी ले सकते हैं, जो आपको इजीली मार्केट में या ऑनलाइन मिल जाएगा। तो चावल दाल का जो रेशियो होता है ना वो थ्री वन का होता है। मतलब जिस कटोरी से आप तीन कप चावल लेंगे उसी कटोरी से हमें एक कप दाल लेना है। जैसे मैंने इस कटोरी से तीन कटोरी चावल लिया है, अब हमें इसी कटोरी से एक कटोरी उड़द का दाल लेना है। एकदम बराबर रखिएगा, ना ज़्यादा ना कम। जैसे मैं कर रही हूँ एकदम प्लेन करके हमें इसे मेज़र करना है। थ्री वन की रेशियो से आपको मेज़र करना है और ऐसे ही आप डबल ट्रिपल कर सकते हैं। जैसे तीन कटोरी चावल मैंने लिया है, अगर आप छः कटोरी लेते हो तो फिर दो कटोरी उड़द का दाल। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। बस आपको थ्री वन का रेशियो याद रखना है और कुछ नहीं। उसके बाद हमें दो चम्मच लेना है चना दाल और उसी चम्मच से ना एक चम्मच लेना है मेथी। चना दाल इडली और डोसे को चिपकने नहीं देता है और मेथी डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है, तो मेथी ज़रूर से रखिएगा। और अब हमें इसे वॉश कर लेना है। इसका पूरा जो वाइट डस्ट होता है ना वो निकाल देना है। जब तक ये पानी सफ़ेद ना हो जाए इसे अच्छे से धो लेना है। तो मैंने इसे अच्छे से धो लिया है। अब हमें इसमें पानी भर के ना इसे फूलने के लिए रख देना है, कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए। पाँच से छः घंटे में ना ये बहुत अच्छे से फूल जाएगा। तो ये देखिए, अब मैं आपको पाँच से छः घंटे बाद दिखा रही हूँ कि ये बहुत अच्छे से फूल के पूरा ऊपर आ चुका है। तो इसका सारा ऊपर का पानी मैंने हटा दिया है और अब हमें इसे ना पीसना है। तो पीसने के लिए ना हमें इसका बिल्कुल थिक पेस्ट बनाना है, मतलब पतला नहीं रखना है। इसीलिए एक बात का ध्यान रखिएगा कि इसमें ज़्यादा पानी मत रखिएगा, मतलब एकदम हल्का पानी रखना है ताकि ये बस पिस जाए। और इसे हमें एकदम फाइन पेस्ट बनाना है, मतलब जब तक आपको लगे कि ये पिस चुका है उसके बाद और दो तीन सेकंड के लिए इसे चला दीजिएगा ताकि एकदम सॉफ्ट हो जाए। मतलब आप देख रहे हैं ना कैसे मैंने पीसा है, एकदम फाइन पेस्ट है ये, बिल्कुल भी दरदरा नहीं है। तो अब हमें इसे एक बड़े से बर्तन में रखना है। अगर आप छोटे पतीले में रखिएगा ना तो फिर fermented होने के बाद ये गिरने लग जाता है, इसीलिए पतीला थोड़ा सा बड़ा रखिएगा। और बस ऐसे ही बचे हुए चावल दाल का भी एकदम फाइन सा पेस्ट बना लेना है हमें।
तो ये देखिए मैंने सारा पीस लिया है और अब हमें क्या करना है ना, इसे हाथों से फेंटना है। अगर आप चाहे तो चम्मच या किसी चीज़ से फेंट सकते हो, लेकिन हाथों में ना गर्मी होती है जिससे बहुत अच्छे से फर्मेंटेड होता है। और इसे हमें ना एक ही डायरेक्शन में फेंटना है मतलब अगर आप ऐसे हाथ घुमा रहे हो तो फिर ऐसे ही इसे फेंटिएगा, उल्टा मत घुमाइएगा। तो कम से कम हमें इसे छः से सात मिनट के लिए फेंट लेना है, जब तक कि ये हल्का और फ्लफ़ी ना हो जाए एकदम। और फेंटने से बहुत अच्छे से fermented होता है तो फिर ज़रूर फेंटिएगा इसे। तो मैंने इसे फेंट लिया है, अब हमें इसे ना ढक कर रख देना है। वैसे तो अभी गर्मी है तो आराम से ये छः से सात घंटे में fermented हो जाएगा, लेकिन अगर आप ठंडी में इसे बना रहे हो तो फिर गर्म कपड़े में और किसी गर्म जगह पे रखिएगा कम से कम दस से बारह घंटे के लिए। और अब मैं आपको नेक्स्ट डे की क्लिप दिखा रही हूँ, जिसे मैंने छः से सात घंटे के लिए रखा था और देखिए कितने अच्छे से fermented हुआ है। मतलब ये फूल के बिल्कुल ऊपर आ चुका है। जब मैंने इसे पीस कर रखा था तब ये आधा था, अभी आप देख सकते हैं पूरा ये ऊपर आ चुका है, फूल कर डबल हो चुका है, मतलब ये गिरने वाला है। इसीलिए मैंने बोला था कि बड़े पतीले में इसे रखिएगा। देखिए कितना perfect जाली बना है इसमें, मतलब ये खुशी ही अलग होती है। मुझे बहुत अच्छा लग रहा था इसे देखकर, ये बहुत अच्छे से fermented हो चुका है, आप देख सकते हैं इसे। तो अब हमें इसे ना बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है और जब इसको आप मिक्स कीजिएगा ना तो फिर वापस से ये नीचे चला जाएगा सब। और आप सेम batter से साउथ इंडियन की कई सारी डिश बना सकते हो, डोसा, इडली, उत्तपम, अपम। इसीलिए मैं इसे ना वीकेंड पे ही फूलने के लिए रख देती हूँ ताकि आराम से ये तीन चार दिन तक स्टोर रहे और फिर दस से पंद्रह मिनट लगते हैं इसका आप कुछ भी बनाकर खा लो। और हाँ, मैंने अभी तक इसमें नमक नहीं मिलाया है और अभी भी हमें सारे batter में नमक नहीं मिलाना है। मतलब आपको जितना batter का यूज़ है आप उतना निकाल लो किसी कटोरी में और फिर उसमें नमक मिलाओ। अगर आप पूरे batter में नमक मिला दोगे ना तो फिर ये ज़्यादा टाइम तक स्टोर नहीं कर पाओगे इसे। इसीलिए जितना यूज़ हो बस उतने में ही आप नमक मिलाइएगा और बाकी को ढक के फ्रिज में डाल दीजिएगा और आराम से इसे आप तीन से चार दिन के लिए रख सकते हैं फ्रिज में। तो अभी मैं इडली बनाने वाली हूँ, इसीलिए मुझे जितने batter का ज़रूरत है उतना मैंने निकाल लिया है और बाकी को मैंने हटा दिया है। और बस इसी batter में हमें नमक डालना है। और हाँ, इस batter में मैं पानी भी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि इडली का batter ना थोड़ा थिक रहना चाहिए और अगर आप इसका डोसा बना रहे हो ना तो बहुत हल्का सा हमें इसे पानी रखना है ताकि डोसे का batter थोड़ा सा रनी हो जाए। जब आप उसे तवे पर डालो तो वो अच्छे से स्प्रेड हो जाए। तो अभी मैं इडली बनाने वाली हूँ, जिसके लिए मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। और अब मैं ना इडली के मोल्ड को थोड़ा सा ग्रीस कर लूँगी ताकि हमारा इडली इसमें चिपके ना। बहुत हल्के हल्के ऑयल के साथ इसे हमें ग्रीस करना है। उसके बाद हमें एक एक करची batter लेके सारे मोल्ड में डाल देना है। ज़्यादा ज़्यादा नहीं भरना है, नहीं तो ये ठीक से फूल नहीं पाएगा।
तो batter मैंने डाल दिया है। अब हमें इसे ना थोड़ा सा टैप टैप कर लेना है ताकि इसके अंदर जितना भी एयर बबल हो वो निकल जाए। तो पानी हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसे स्टीम होने के लिए रख देती हूँ। लो टू मीडियम फ्लेम पे सिर्फ 10 से 12 मिनट के लिए इसे मैं स्टीम कर लूँगी। और यहाँ पे हमारा sambar भी बिल्कुल रेडी था, जिसे मैंने बहुत सारे सब्जियों के साथ बनाया था और साथ में बनाया था पीनट का चटनी। तो सारी चीज़ें रेडी थी और 10 से 12 मिनट हो चुके थे, तो मैंने इसे भी बंद कर दिया था। और ये देखिए इडली कितने अच्छे से फूलकर बना है और बहुत अच्छे से ये अंदर तक स्टीम भी हो चुका है। मैं आपको चाकू डालकर दिखा देती हूँ और ये बिल्कुल क्लीन चाकू आया है, मतलब ये बिल्कुल अच्छे से स्टीम हो चुका है। और अब मैं इसे आपको डीमोल्ड करके दिखा देती हूँ, लेकिन उसके पहले मेरी बेटी बहुत देर से इंतज़ार में है कि कब बनेगा, तो पहले मैं उसे एक दे देती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ कि ये कितना ज़्यादा स्पॉन्जी बना है। जब भी ये स्कूल जाती है तो मैं हमेशा ही इसे लंच में बना कर देती हूँ। और अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये कितना ज़्यादा स्पॉन्जी बना है। मैं इसे हाथों से दबा रही हूँ और ये वापस से अपने शेप में आ जा रहा है और ये बिल्कुल टूट भी नहीं रहा है, मतलब ये perfect spongy idli बनकर तैयार है हमारा। और अब मैं आप इसको इसे तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि अंदर से कितना जालीदार बना है, ये देखिए। I hope कि आपको इस वीडियो के बाद अब बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगा इडली डोसे का batter तैयार करने में, आराम से आप बना पाओगे। तो ये है आज का हमारा ब्रेकफास्ट, इडली sambar और चटनी। तो आप भी अपने घर में इसे बनाइए और कैसा बना मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि मैं और अच्छे अच्छे रेसिपीज़ आप लोगों के साथ शेयर करूँ। बाय।